नमस्ते, संजीवन नेत्रालय आयुर्वेदिक आई हॉस्पिटल में आपका स्वागत है। हम सभी में से अनेक लोग आँखों से बात करते हैं, आँखों से मुस्कुराते हैं और इशारा करते हैं। आँखें अनेक भावनाओं को व्यक्त करती हैं। हमारी हर एक गतिविधि के लिए आँखों की दृष्टि बहुत महत्वपूर्ण है। इसीलिए सर्वेन्द्रियाणाम नयनम प्रधानम कहा जाता है। आँखें हमारे लिए भगवान द्वारा दिया वरदान है, एक अनमोल निधि है। ऐसे में इन आँखों की अच्छे से देखभाल करनी चाहिए। लेकिन कई लोग बहुत लापरवाही बरतते हैं, जिसके फलस्वरूप आँखों की अनेक समस्याएँ उत्पन्न होती हैं। रोकथाम इलाज से बेहतर है। इस बात को भूलकर वे कई अस्पतालों के चक्कर लगाते हैं और काफी पैसे खर्च करके भी समस्याओं को हल नहीं कर पाते। लेकिन जिनकी भी आँखों की समस्याओं का समाधान नहीं मिला है, उनके लिए संजीवन नेत्रालय आयुर्वेदिक आई हॉस्पिटल एक अद्भुत समाधान प्रदान करता है। डॉक्टर अशोक सूर्यवंशी द्वारा स्थापित संजीवन नेत्रालय आयुर्वेदिक आई हॉस्पिटल पिछले 25 वर्षों से सेवाएँ प्रदान कर रहा है। यहाँ अनुभवी डॉक्टर विशेष रूप से Retina से संबंधित आँखों की समस्याओं के लिए अद्भुत ट्रीटमेंट करते हैं। इसकी विशेषता ये है कि संजीवन नेत्रालय में इलाज की सफलता दर 90% से ज्यादा है। Allopathic doctor, surgeon, physician, gynaecologist और कई अन्य लोग भी यहाँ आकर ट्रीटमेंट करवाते हैं। विदेशों से भी लोग यहाँ आकर अपनी दृष्टि को सुधारते हैं। अपनी आँखों का इलाज करवाने के लिए अमेरिका, यूके, जर्मनी जैसे विकसित देशों से भी लोग यहाँ आते हैं। इन समस्याओं की कोई सफल ट्रीटमेंट न होने की वजह से लाखों लोग दृष्टिहीन हो जाते हैं और लाचार हो जाते हैं। ऐसी समस्याओं को जड़ से ठीक करने का प्रयास कर रहा है Sanjeevan Netralaya Ayurvedic eye hospital. Mumbai, Pune, Delhi, Bangalore, Hyderabad सभी संजीवन नेत्रालय शाखाओं में अनुभवी डॉक्टर सेवाएँ प्रदान कर रहे हैं। हमारे साथ हैं डॉक्टर अशोक सूर्यवंशी, जो संजीवन नेत्रालय आयुर्वेदिक आई हॉस्पिटल के फाउंडर हैं। इन्होंने न सिर्फ यूनाइटेड किंगडम से नेचुरल हर्बल Medicine में मास्टर्स किया है, बल्कि इन्होंने यूनाइटेड किंगडम से ही होम्योपैथी की भी विधिवत पढ़ाई की है। अब हम मिलते हैं दूसरे आयुर्वेदिक आई स्पेशलिस्ट से। संजीवन नेत्रालय आयुर्वेदिक आई हॉस्पिटल में डॉक्टर शिल्पा और doctor Divya Ayurvedic eye specialist हैं। ये दोनों Retina की समस्याओं के ट्रीटमेंट में बहुत अनुभवी हैं। लोगों की आँखों की रोशनी कई कारणों से कमजोर हो जाती है। आइए जानते हैं आँखों की समस्याएँ कितने प्रकार की होती हैं। डॉक्टर शिल्पा, आमतौर पर हम कैटरैक्ट या मायोपिया के बारे में सुनते हैं। क्या आप हमें बता सकती हैं इन आँखों की समस्याएँ कितने प्रकार की होती हैं?
आँखों में कई समस्याएँ होती हैं। इनमें कैटरेक्ट यानी मोतियाबिंद, मायोपिया यानी दूरदृष्टि दोष और चश्मे का नंबर बढ़ना, ये साधारण समस्याएँ हैं। इन्हें लेज़र, सर्जरी या चश्मे के माध्यम से भी ठीक किया जा सकता है। इसके अलावा Retina संबंधित कई जटिल बीमारियाँ भी होती हैं। इनमें ए आर एम डी मतलब उम्र के साथ होने वाली Retina समस्या, ग्लूकोमा मतलब प्रेशर से उत्पन्न होने वाली समस्या।
ऑप्टिक न्यूरोपैथी, DiabeticRetinopathy आदि शामिल हैं। ऐसे ही कई जेनेटिक डिसऑर्डर्स भी शामिल हैं, जैसे कि रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा, जिसे हम रतौंधी भी कहते हैं, स्टारगार्ड डिसीज, एचएमडी। इन सब के लिए दुनिया भर में कहीं कोई उपचार नहीं है। इस वजह से लाखों लोग दृष्टिहीन हो रहे हैं। इन सभी समस्याओं का सफलतापूर्वक उपचार संजीवन नेत्रालय आयुर्वेदिक आई हॉस्पिटल में किया जा रहा है। आज के दिन हम DiabeticRetinopathy के बारे में चर्चा करेंगे।
डॉक्टर साहब, DiabeticRetinopathy क्या है? क्या आप इसे समझने में हमारी मदद करेंगे?
DiabeticRetinopathy एक ऐसी बीमारी है जो आँखों के अंदर Retina से संबंधित होती है। जब शुगर आँख की परत पर प्रभाव डालती है तो देखने की क्षमता कम होने लगती है। इसे अनदेखा करने से दृष्टि पूरी तरह चली जाती है। इसके होने का कारण यह है कि जब मधुमेह की वजह से खून में शुगर का स्तर बढ़ जाता है तो शरीर में मौजूद सभी रक्त वाहिकाएँ प्रभावित होती हैं। ऐसे में आंख के अंदर Retina पर मौजूद रक्त वाहिकाएँ भी प्रभावित होती हैं। तब इन रक्त वाहिकाओं से खून, लिपिड, प्रोटीन लीक होने लगता है। ये Retina पर जमा होकर वहाँ सूजन पैदा करते हैं, जिससे दृष्टि कम हो जाती है। एडवांस्ड स्टेज में ये शुगर की बीमारी वाहिकाओं को पूरी तरह ब्लॉक कर देती है, जिसके कारण रक्त वाहिकाओं में परिसंचरण रुक जाता है और ऑक्सीजन की सप्लाई कम हो जाती है। ऑक्सीजन की सप्लाई कम होने के कारण वहाँ से वेजेफ नामक प्रोटीन लीक होने लगता है, जिससे Retina पर नई रक्त वाहिकाएँ उत्पन्न होती हैं। उस कारण Retina को अधिक नुकसान होता है। वो इसलिए कि ये नई रक्त वाहिकाएँ बहुत नाजुक होती हैं, जिसकी वजह से ये दबाव सहन नहीं कर पाती और टूटने पर आँखों में रक्तस्राव होता है। इस तरह रक्तस्राव बढ़कर दृष्टि पूरी तरह से चली जाती है। आगे के स्टेज में रक्त वाहिकाएँ पूरी तरह काम करना बंद कर देती हैं। इससे Retina सिकुड़ जाती है और Retina डिटैचमेंट हो जाता है और इसकी वजह से मरीज पूरी तरह से दृष्टिहीन हो जाता है। कई डायबिटिक मरीज शुगर का स्तर अधिक हो जाने के बावजूद डॉक्टर के पास नहीं जाते हैं जब तक उनकी दृष्टि कम नहीं हो जाती। जब दृष्टि बहुत ज्यादा कम हो जाती है तभी वो डॉक्टर के पास जाते हैं, लेकिन तब तक आँखों को काफी ज्यादा नुकसान हो चुका होता है। इसीलिए डायबिटिक मरीजों को हर छह महीने में एक बार Retina चेकअप कराना बहुत जरूरी है।
डॉक्टर दिव्या, क्या आप हमें बता सकती हैं कि आपके पास मरीज किस तरह की स्थितियों में आते हैं?
कई लोग DiabeticRetinopathy के लिए आँखों में इंजेक्शन लेने के बाद भी समस्या का समाधान न होने के कारण हमारे पास इलाज के लिए आते हैं।
यानी आपके पास आने के बाद आँखों में इंजेक्शन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती उन्हें?
बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ती। इलाज शुरू करने के कुछ ही दिनों में आपको परिणाम नजर आने लगते हैं। इलाज के दौरान या इलाज के बाद भी इंजेक्शन की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं पड़ती।
डॉक्टर अशोक, मैंने गूगल पर मेडिकल सर्च में देखा है कि कई लोग कुछ इंजेक्शन लेते रहते हैं, फिर भी ठीक नहीं होने के कारण सालों तक इन इंजेक्शन्स का उपयोग करते रहते हैं, फिर भी कोई परिणाम नहीं आता। ऐसे में आपके पास आने वाले मरीजों को उन इंजेक्शन्स की ज़रूरत ना पड़ने का क्या कारण है?
बहुत अच्छा सवाल पूछा आपने। जब Retina में रक्त वाहिकाओं में खून की सप्लाई रुक जाती है तो ऑक्सीजन की सप्लाई भी रुक जाती है। ऐसे में Retina पर वेजेफ नामक प्रोटीन लीक होता है, जैसे कि हमने पहले बताया। इसका लीक होना आँखों के लिए अच्छा नहीं होता, इसलिए इसे रोकने के लिए AntiVEGFInjections सीधे आँखों में दिए जाते हैं। जब इंजेक्शन लेने के बाद भी परिणाम नजर नहीं आते, ऐसी कंडीशन में मरीज हमारे पास आते हैं। तब हम उनकी आँखों की सही से जाँच करके आयुर्वेदिक इलाज शुरू करते हैं। इलाज शुरू करने के कुछ ही दिनों में आँखों में ब्लॉक हुआ रक्त प्रवाह फिर से शुरू हो जाता है। इसके कारण ऑक्सीजन की सप्लाई अच्छी हो जाती है। तब Retina पर वेजेफ लीक नहीं होता, जिससे नई रक्त वाहिकाओं के उगने की संभावना नहीं होती, जिसकी वजह से आँखों में इंजेक्शन देने की जरूरत नहीं पड़ती और ब्लीडिंग या Retina की सूजन के कारण खोई हुई दृष्टि पूरी तरह वापस आ जाती है। जिन पेशेंट की दृष्टि कम हो जाती है और वो इलाज करवाने के लिए हमारे पास आते हैं तो कुछ ही दिनों में उनकी दृष्टि वापस आ जाती है।
डॉक्टर अशोक, बहुत से बड़े एलोपैथिक डॉक्टर भी पूरी दृष्टि खोने के बाद आपके यहाँ ट्रीटमेंट करवाकर ठीक हो जाते हैं। इसका मतलब ये है कि एलोपैथिक इलाज से ठीक ना हो पाने के कारण वो आपके पास आते हैं। ये भी सुना गया है कि विदेशों में पढ़े बड़े-बड़े डॉक्टर भी दुनिया भर के इलाज जानने के बावजूद आपके पास आ रहे हैं। इससे स्पष्ट होता है कि आपके पास ऐसी विशेष इलाज विधि है जो बहुत प्रभावी है।
जी, हमें 25 वर्षों से सफलतापूर्वक इलाज करने का अनुभव है, इसीलिए कई एलोपैथिक डॉक्टर भी हमारे यहाँ आकर इलाज करवाते हैं। इसके अलावा वे कई मरीजों को हमारे पास रेफर भी करते हैं।
डॉक्टर अशोक, आँखों की रोशनी इतनी ज़रूरी है कि इसके बिना जीवन अधूरा सा लगता है। लोग अपनी आँखों की रोशनी बचाने के लिए आपके पास भरोसे के साथ आते हैं। मैंने तो ये भी सुना है कि एक मशहूर हार्ट सर्जन जिन्होंने कई लोगों की जान बचाई, वो मधुमेह की वजह से DiabeticRetinopathy से परेशान थे और आँखों की रोशनी पूरी तरह खो देने के बाद वो आपके ट्रीटमेंट से ठीक हो गए, जो एक अद्भुत बात है। तो उस केस के बारे में कुछ बताइए ना।
हाँ सुषमा, वो डॉक्टर एक बड़े हार्ट सर्जन हैं, एक बड़े डॉक्टर हैं। पिछले 12 वर्षों से डायबिटीज से पीड़ित हैं और पिछले 5 साल से DiabeticRetinopathy से परेशान थे। उनकी आँखों की रोशनी इतनी कम हो गई थी कि उन्होंने सर्जरी करना छोड़ दिया था। उन्होंने कई बार आँखों में AntiVEGFInjections भी लिए थे, लेकिन उनको कोई फायदा नहीं हुआ। अचानक एक दिन उनकी आँखों में ब्लीडिंग होने लगी और जो थोड़ी बहुत रोशनी थी वो भी चली गई।
वो बहुत परेशान हो गए और उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि अब आगे क्या करें। ऐसे हालात में वो हमारे पास आए। हमने फौरन उनका चेकअप किया और ट्रीटमेंट शुरू कर दी। ट्रीटमेंट शुरू करते ही छह हफ्तों में ही उनकी रोशनी वापस आ गई। सरप्राइज की बात यह है कि दो महीने के बाद ही उन्होंने अपने पेशेंट्स की सर्जरी करना शुरू कर दिया। उसके बाद उन्होंने खुश होकर हमें एक थैंक यू मेल भी भेजा है। ये ये रहा वो मेल। मैं एक जाना माना कार्डियक सर्जन हूँ। मुझे पिछले 12 सालों से डायबिटीज है। पाँच साल पहले मुझे डायबिटिक रेटिनोपैथी अटैक हुआ था। मेरी दाईं आंख में रक्तस्राव और बाईं आंख में गंभीर सूजन हो गई। मुझे छह बार इंजेक्शन्स लेने पड़े, फिर भी मेरी दृष्टि बिल्कुल ठीक नहीं हुई, जिसकी वजह से मैं अपने पेशेंट्स की सर्जरी नहीं कर पा रहा था। मैं एक डॉक्टर होने के बाद भी हेल्पलेस कंडीशन में चला गया था। तभी मेरे एक फ्रेंड ने मुझे संजीवन नेत्रालय के बारे में बताया और वहां भेजा। यहाँ की आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट से सिर्फ 60 दिनों में ही मेरी दृष्टि में बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट होने लगा। लगातार पाँच महीने ट्रीटमेंट कंटिन्यू करने के बाद मेरी दृष्टि बिल्कुल वापस आ गई। अब मेरी आंखों में ब्लीडिंग और सूजन नहीं है और मैं अपने पेशेंट्स की सक्सेसफुली सर्जरी कर रहा हूँ। मेरा विजन बिल्कुल ठीक हो गया है। मेरी दृष्टि को वापस लाने के लिए मैं संजीवन नेत्रालय का मनपूर्वक धन्यवाद करता हूँ।
ग्रेट! ये सुनकर बहुत खुशी होती है कि संजीवन नेत्रालय आयुर्वेदिक आई हॉस्पिटल कई लोगों की मदद कर रहा है और उनकी आंखों की रोशनी लौटा रहा है। दुनिया भर के लोग आपके ट्रीटमेंट के लिए आ रहे हैं। दुनिया के कोने कोने में अलग अलग डॉक्टर्स के ट्रीटमेंट के बाद भी जब सफलता नहीं मिलती तो लोग आपके ट्रीटमेंट के लिए यहाँ आ रहे हैं। यहाँ तक कि विदेशों में पढ़े डॉक्टर भी यहाँ आ रहे हैं। इसका मतलब है कि आपका ट्रीटमेंट बहुत असरदार है। यही वजह है कि आपने अपने ट्रीटमेंट का लोहा मनवाया है और लोगों का विश्वास जीता है। इसलिए अगर आपको कोई भी आंखों की समस्या हो तो संजीवन नेत्रालय आयुर्वेदिक आई हॉस्पिटल में आकर इलाज करवाएं। अगले वीडियो में हम आरपी या रतौंधी की बात करेंगे, जिसके लिए दुनिया में कहीं भी कोई भी इलाज नहीं है। लेकिन एक एमबीबीएस, डीएमबी डायबिटोलॉजिस्ट डॉक्टर को रतौंधी की वजह से बहुत दिक्कत हुई और उनकी 80 प्रतिशत से ज्यादा रोशनी चली गई थी। उन्होंने दुनिया भर में इसका इलाज खोजा, लेकिन कोई समाधान नहीं मिला। फिर वो संजीवन नेत्रालय आयुर्वेदिक आई हॉस्पिटल में आए और उन्होंने सफलतापूर्वक अपना इलाज करवाया और अब उनकी आंखों की रोशनी ठीक हो गई है। इलाज के बाद वो अपनी दिनचर्या और प्रोफेशन में वापस लौट चुके हैं। उन्होंने भी इस इलाज की पुष्टि की और साथ में थैंक यू मेल भी भेजा, जिसके बारे में अगले वीडियो में जानेंगे।
Please subscribe our YouTube channel. For more information, click on the link in the given box below.